नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नॉलेज बजवराज के वडियो में हम देखेंगे रर्वी एंटी पीसी के एक स्कूर कार्ड को देखेंगे कि नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर तक बरहा गया है ठीक है तो चलिए हम किसी भी आरर्वी के वेबसाइट पे आप जा सकते हैं हम आरर्वी एलहबाद का हमने वेबसाइट खोला हुआ यहाँ पे और यहाँ पे देखेंगे स्कूर कार्ड का लिंक है इस पर हम क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर रेइस्टेशन नंबर और मुबाइल में जब खोलेंगे तो यहां पे हमारे पास स्कूर कार्ड है यह सकते है इसको मैं थोरा सा जूम करता हूँ ताकि आहां को अच्छे से दिखें ठीक है मैंने पहले से डाउनलूड करके रखा हुआ है इस स्कोर कार्ड को थोड़ा छोटा कर देता हूँ देखेगा अब यहाँ पर अगर हम देखे तो यहाँ पर देखेगा यह applied कहां से किया हुआ यह form है राची से और यह preference आपको दिया गया यहाँ roll number registration number और नाम दिया जाता है और यहाँ total जो question पूछे गया थे वो थे 100 जिसमें से 2 question इगनौर किया गया है total valid question आप देख सकते कि 98 है 98 question सही है 2 question रेरिवे ने इगनौर कर दिया और इन्होंने attempt किया था 82 number 82 question attempt किया था जिसमें से 57 सही हुए उनके और 23 question गलत हुए ठीक है अब अगर हम देखे माइनस करके तो यह लगभग 8 number घटेगा तो यह 49.33 आ जाएगा उसके बाद क्या किया गया प्रो रेटेड किया गया इसको 100 में convert किया गया तो यहाँ पे 50 में यह convert हो गया 50.34 आ गया उसके बाद अगर normalize score के बारे में बात करें तो दीख सकते हैं कि normalize में लगभग 16 number के आसपस increase हुआ है 16 number से जादा 16 number के आसपस increase हुआ है और इनका कुल normalize score आया है 66.79 ठीक है तो यह normalize score है नौर बलाइजिसन में सभी को 15 से 16 से 20 number भी मिल गया है 7 number भी मिले है 6 number भी मिले है किसी के बरहे भी नहीं है बटे मुझे जो लगता है कि आपका जो score आया होगा उसमें घटा भी नहीं होगा ठीक है तो इनका जो second choice के लिए यह है qualify नहीं है यहाँ पे तो यह score card है दो आप देखा इसके लिए thank you आसा करता हूं कि आज के दिन आप लोगा काफी अच्छर है अगले वीडियो में फिर से मिलते है thank you